Yes, dear students, this is our next class of projection of solid. This is our next problem of projection of solid. When axis inclined to HP and parallel to VP. तो यहाँ पे आपका एक्सिस जो है इंक्लाइन टू HP है, तो इंक्लाइन टू HP को हम लोग पहले परपेंडिकुलर टू the HP रख लेंगे। Axis perpendicular to the HP, तो इसको हम टॉप व्यू से बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले इसका टॉप व्यू बनाएंगे। अब यहाँ पे आपको दिया हुआ है हेक्सागोनल पिरामिड। पिरामिड आप ध्यान रख लीजिए कैसा बनाना है आपको पिरामिड, है ना, ऊपर में एक टॉप होना चाहिए। फिर उसके बाद में हेक्सागोनल यानी छः साइड्स होंगे 25 एम mm के, और एक्सिस बताया हुआ है 50 M M. Has an edge of base on the ground. Edge बोला है, जब भी एज या साइड बोलेगा तो ये एक्स वाई के परपेंडिकुलर लंबवत हमको बनाना स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद axis incline 30 degree to the ground, axis जो है 30 डिग्री टू ग्राउंड यानी एच पी पर 30 डिग्री, तो इसको हम लोग परपेंडिकुलर लेके स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। ये बताता हूँ कैसे करना है हमको। ये सारे डाटा के साथ में अब इसको हम क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका हम टॉप व्यू बनाएंगे। टॉप व्यू बनाए तो यहाँ पे टॉप व्यू बनाया, पहले हमने ये पॉइंट ए लिया और ये पॉइंट एफ है। ए एफ को परपेंडिकुलर लंबवत एक्स वाई के रखा, 25 एम एम का डिस्टेंस है, साइड बताया हुआ है। One side in the H P बोला है, इसलिए हम लोग वन साइड के लिए एक ये जो साइड है ये परपेंडिकुलर लंबवत एक्स वाई के रखा। इसके बाद ये 120, 120 डिग्री लेके ये 120 डिग्री का एंगल बनता है। ये हमने रेगुलर हेक्सागन बनाया है, सारे एंगल 120 डिग्री के हैं। ये लंबवत हमने लेकर हेक्सागोनल बनाया और हेक्सागोनल पिरामिड है तो पिरामिड में ये सेंटर का ये टॉप रहेगा, वो जो है वो टॉप में उठा रहेगा और ये साइड से भी जुड़े रहेंगे, तो इनको सबको डार्क करना पड़ेगा। तो ये हमारे पॉइंट्स की नेमिंग कर देते हैं। ये बी है, ये सी है, ये डी है और ये ई है और ये लास्ट वाला एफ है। अब यहाँ से हमको ऊपर प्रोजेक्टर बनाने हैं, तो ए एफ का प्रोजेक्टर ड्रॉ किया और यहाँ पे एरो लगा लें जिसके हिसाब से हमको नेमिंग करनी है। तो पहले ए दिख रहा है फिर बाद में एफ दिख रहा है, तो इसको हम लोग बोलेंगे A dash by F dash.
और वैसे ही यहाँ पे बी दिख रहा है और बी के पीछे ई दिख रहा है, बी के पीछे ई, तो ये हो जाएगा आपका B dash by E dash. वैसे यहाँ पे C dash by D dash, ये point C dash by D dash, ये सारे प्रोजेक्टर लिए हमने। और ये पिरामिड है तो हमको पता है ऊपर सेंटर पॉइंट एक रहना चाहिए, ट्रायंगल टाइप दिखना चाहिए। ये ओ का प्रोजेक्टर खींचा, ये एक्सिस हो गया हमारा, एक्सिस 50 एम एम का है, यहाँ बता दें एक्सिस 50 एम एम का है हमारा, ठीक है। ये पॉइंट हो गया आपको ओ डैश। अब हमको ए से ओ, एफ से ओ, बी से ओ, सी से ओ, डी से ओ, ये सबको ज्वाइन करना है टॉप व्यू और फ्रंट व्यू में। ये ज्वाइन करके आपको दिखा रहा हूँ पहले ये कैसे दिखेगा। इसके बाद इसको जो यहाँ पे axis perpendicular to the HP है, यहाँ पे देखिए एक्सिस हमारा परपेंडिकुलर टू एच पी है, उसको हमको 30 degree to the HP change करना है। ये भी आपको करके बताता हूँ। तो देखिए ये हमने top view A B C D E F को डार्क किया, ज्वाइन किया और ये अपोजिट कॉर्नर्स को भी ज्वाइन किया, जो हमको ऊपर यहाँ पे ये आपको पिरामिड के जैसा दिखेगा, ये वो पॉइंट ऊपर रहेगा। फिर ये सबके पिक्चर्स ऊपर ड्रॉ किए और A O F O B O E O C O D O इनको ज्वाइन कर लिया और ये बेस को ज्वाइन किया, A B C D E F को इनको ज्वाइन किया। तो ये हमको मिल रहा है इस हेक्सागोनल पिरामिड का मिल रहा है जिसका एक्सिस परपेंडिकुलर है। ये एक्सिस दिख रहा है आपको परपेंडिकुलर टू the HP या ग्राउंड है, पर एक्चुअल में ये 30 डिग्री टू the ground बना रहा है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इस एक्सिस को लेके हमको 30 डिग्री टू the ground में रोटेट करना पड़ेगा। और ये बोला हुआ है कि ये वाला side A F side on the HP बोला हुआ है, तो ए एफ साइड को हमको यहाँ एच पी पर ही रखना है और इसको रोटेट करना है। तो वैसा हमने किया, देखिए ये बनाया हुआ है। ए एफ को यहाँ पे हमने ग्राउंड पे रख लिया, A one F one dash, ये हो गया पॉइंट। इसके बाद ये 30 डिग्री पे हमने इसका एक्सिस ड्रॉ किया और ये दोनों, ये एक्सिस है तो ये परपेंडिकुलर होगा। यहाँ से नाप नाप के हमको बनाना है। ये एंगल नाप लिया, ये एंगल 60 डिग्री होगा, ये एंगल 60 डिग्री होगा, तो ये एंगल 30 डिग्री हो जाएगा। ऐसा हमने इसको ड्रॉ किया और यहाँ पे आर्क से नाप के ये लेंथ ए ओ को यहाँ आर्क से हमने नापा यहाँ पे ए ओ और इसको यहाँ पे पॉइंट ए निकाला, तो ये ऐसा हमको एक आर्क मिल गया। फिर यहाँ से सी ओ भी लिया और यहाँ से सी ओ से इसको कट किया तो हमको ये वाला पॉइंट ए पॉइंट मिल गया यहाँ पे हमको, sorry O O O one dash point मिल गया हमको यहाँ पे। ऐसा सारा कुछ नाप नाप के बनाना है। ये जो डायग्राम है इसको यहाँ पे हमने घुमा लिया हुआ है, ठीक है। थर्टी डिग्री का एंगल एक्सिस में आ रहा है। ये वाला पॉइंट हुआ B one dash by E one dash, ये वाला पॉइंट हुआ C one dash by D one dash. ये ऐसे इनकी नेमिंग करते हैं, इनको भी डार्क कर लेंगे। अब यहाँ से प्रोजेक्टर ड्रॉ करेंगे। सी और डी का प्रोजेक्टर लंबवत लाइन है और ये सी और डी के लोकस लाइन एक्स वाई के पैरेलल समानांतर हैं। ये जहाँ पे कटेगा ये वाला पॉइंट हमको सी वन मिल गया। फिर ये प्रोजेक्टर और ये डी का लोकस लाइन जहाँ पे कट करेगा ये वाला पॉइंट हमको डी वन मिल गया। वैसे ही देखें बी और ई, ये वाला पॉइंट हमको ई मिल गया, ई के लोकस के साथ में ई वन डैश और ये वाला पॉइंट मिल गया B one dash, B one dash. वैसे ही ये ए और एफ का प्रोजेक्टर है जो आपका एच पी पर हॉरिजॉन्टल प्लेन पर है, तो ये एफ के लोकस लाइन पे हमको यहाँ पे मिल गया पॉइंट एफ वन डैश और यहाँ पे हमको मिल गया point A one dash, A one dash. अब यहाँ पे हमको ऊपर से देखेंगे, यहाँ ऊपर एरो बना के रख लें, क्या क्या हमको दिखाई देगा। तो ये ऊपर का सारा कुछ दिखाई देगा इस ए एफ को छोड़ के। तो यहाँ पे ए और एफ से जो लाइन बनेगा टॉप व्यू में उसको हमको डैश लाइन बनाना है। ए से एफ जो लाइन, जो, जो लाइन जहाँ से टच होके जा रहे हैं उनको हमको डैश लाइन बनाना है। जो हमें नीचे हैं तो दिख नहीं रहे हैं। तो एफ से ई को भी जाता है, इसको भी हमको डैश लाइन बनाना पड़ेगा। और वैसे ही ए से बी को भी जाता है, ये भी हमको नहीं दिखेगा ए बी, तो इसको हमको डैश लाइन बनाने हैं। तो ए और एफ से जितने लाइन होके जा रहे हैं उनको हमको डैश लाइन बनाना होता है। वैसे ही ये ए और एफ को ओ वन पॉइंट से, ये ओ का यहाँ पे हमको मिल गया ओ वन पॉइंट, ये ओ वन पॉइंट को भी जोड़ने वाला जो है ये भी डैश रहेगा, ये ए एफ लाइन ये आपका डैश रहेगा और ये ओ एफ़ लाइन और ये ओ ए लाइन, ये भी डैश आएगा। ये अभी आपको अच्छे से बना के मैं आपको दिखा दूँगा कि ये कैसा बनेगा। तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो रहा है, जहाँ पे आपको ये फ्रंट व्यू बना हुआ है, टॉप व्यू बना है, स्टार्ट हमने टॉप व्यू से किया है। उसके बाद ये फ्रंट व्यू को जो परपेंडिकुलर एक्सिस था उसको थर्टी डिग्री बोला है, वैसे हमने इसको टर्न कर लिया। फिर इसके हिसाब से सारे प्रोजेक्टर नीचे ड्रॉ करके ये हमने इसका टॉप व्यू बना लिया। तो ये हमारा आंसर है फ्रंट व्यू और ये उसका टॉप व्यू है। इसको भी और अच्छे से कंप्लीट करके आपको दिखाऊंगा। और कोई चाहे तो जो कल मैंने पिछला मेथड बताया था कि आपको ऑक्सिलरी प्लेन वाला, तो यहाँ पे कोई ऑक्सिलरी प्लेन खींच के हम लोग एक दो और तीसरा तीन ही फिगर में हमारा काम हो जाएगा, वो भी अभी आपको आगे मैं बता देखिए ये आपको मिल रहा है यहाँ पे। तो हम देखें कि ये सी डी ऊपर है, ए एफ नीचे है, तो ए एफ वाले साइड लाइन हमने डैश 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 बनाए। ये ऐसे साइड्स हैं जो हमें नहीं दिखेंगे और ये ऊपर के हमको ये फेजेस दिख रहे हैं, ए ई डी दिख रहा है, ए डी सी दिख रहा है और ए सी बी ये दिख रहे हैं हमको। ये तीन फेजेस यहाँ पे दिख रहे हैं और पीछे वाले फेजेस नहीं दिख रहे हैं, तो उनको हमने डैश लाइन बनाया। तो ये ऐसा सुंदर अच्छा आपको बनाना पड़ेगा क्वेश्चन। और अभी आपको आगे बताऊं कि इसको जो तीन फिगर में बनाने वाला जो था ऑक्सिलरी प्लेन का, तो बोला हुआ है A F on the H P बोला हुआ है, तो ये ए एफ को ए एफ पे ही हमको कोई एंगल बनाना पड़ेगा और जो एक्सिस के साथ में थर्टी डिग्री बनाता हो। तो यहाँ पे हम ए एफ को लेके एक नया एक्सिस ड्रॉ करेंगे और ये एक्सिस इस ये X one Y Y one नया हम यहाँ पे रेफरेंस लाइन ड्रॉ करेंगे जो इस एक्सिस के साथ में थर्टी डिग्री का एंगल यहाँ पे बनाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ से प्रोजेक्टर ड्रॉ करेंगे और यहाँ से हम मेजर करके उसको नया यहाँ पे टॉप व्यू बनाएंगे। देखिएगा ये तीन ही फिगर में आपका क्वेश्चन बन जाएगा। ये हमने पॉइंट ए से होके जाता हुआ नया axis line X one Y one खींचा, जो reference line X one Y one खींचा, जो इस एक्सिस पर थर्टी डिग्री बनाता है। तो इसके लिए हम लोग पॉइंट ए पर इस फेस से सिक्सटी डिग्री बनाएंगे, ये नाइन्टी डिग्री है तो थर्टी डिग्री ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो ये ऐसा एक्स वन वाई वन नया रेफरेंस लाइन खींचा। अब इस एक्स वन वाई वन पे परपेंडिकुलर लंबवत यहाँ पे हमको प्रोजेक्टर लाइन खींचने हैं, जैसे ये ओ से projector line, A B A F से four projector line, B E से और सी डी से। ये ऐसे हमको यहाँ पे भी इनके प्रोजेक्टर लाइन खींचने हैं और यहाँ पे इसका नया टॉप व्यू मुझे बनाना है। ये बना के अभी आपको दिखाता हूँ।
आइए हम ये देखते हैं। हमने एक्स वन वाई वन नया वाला जो रेफरेंस लाइन है उस पर लंबवत ओ डैश पॉइंट का प्रोजेक्टर लाइन, ए एफ का प्रोजेक्टर लाइन, बी ई का प्रोजेक्टर लाइन और सी डी का प्रोजेक्टर लाइन खींच लिया। अब आगे हमको ये करना है कि यहाँ पे एक्स वाई पुराने एक्स वाई से नीचे ये ए पॉइंट कितनी डिस्टेंस पर है वो दूरी यहाँ से हमको नापना है और जो ए का प्रोजेक्टर है उस पर हमको ये मार्क बनाना है। ए का प्रोजेक्टर है और यहाँ पे ये ए पॉइंट कहाँ पे मिल रहा है इसका हमको मार्क बनाना है। वैसे ही ये सी डी भी वही है, सी डी भी वही है तो सी डी को भी लेके यहाँ पे से ये मार्क बना लेंगे हम लोग। ये हमारा पॉइंट सी वाला मिल गया, सॉरी ये हमको पॉइंट डी पॉइंट मिल गया। वैसे ही ये सी डी वाला भी नाप के बना लेंगे और ए एफ तो आपको यहीं पे दिया ही हुआ है, एक्स वाई पर ही आपको ए पॉइंट वाला दिया हुआ है एक्स वाई पर। तो ये वाली लाइन पे, ए वाली लाइन पे हमको ये मिल जाएगा, पॉइंट मिल जाएंगे। और ई डी वाले पॉइंट को भी हम यहाँ पे मार्किंग बना लेंगे। तो ये सबको मार्क बना के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए ऐसे यहाँ से सब नापते गए हम लोग। इस ए से ये डी का क्या पॉइंट है ये नापे हमने प्रोजेक्टर से एक्स वाई से, और उतने डिस्टेंस पर यहाँ पर नए X one, X one Y one से ये डी का मार्क बनाया। ये हमको, डी पॉइंट का मार्क यहाँ से नाप किया और यहाँ पे बनाया। ई पॉइंट का मार्क यहाँ से नाप किया और यहाँ पर बनाया। ऐसे हमने सारे पॉइंट के नाप हमने लेके बनाया। ये ई पॉइंट, ये एक्स वाई से ई इतने दूरी पर है तो यहाँ नया एक्स वन वाई वन से ई पॉइंट यहाँ पर मिला। फिर ये एफ पॉइंट इतनी दूरी पर, ये एफ पॉइंट इतनी दूरी पर है तो यहाँ पे एफ पॉइंट इतनी दूरी पर बनाया। वैसे ही ये ओ पॉइंट इतनी दूरी पर है एक्स वन वाई वन से, तो यहाँ पे एक्स वन वाई वन से ये ओ, ओ के प्रोजेक्टर में ओ पॉइंट मिल गया। अब इनको आपको सबको डार्क करने हैं, उसके लिए यहाँ पे एरो बना ले हम लोग। तो हमको ये ए एफ लास्ट में दिख रहा है तो ए एफ वाला डैश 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 लाइन रहेगा, जैसे अभी हमने पहले किया था वैसे ही यहाँ भी करना है। ए एफ वाले हमको डैश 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 लाइन मिलेंगे और ए एफ से एफ से ई जुड़ा हुआ है तो एफ ई भी हमको डैश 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 लाइन बनाना पड़ेगा। और ऐसे ही ए से बी जुड़ा हुआ है, ये ए से बी को भी हमको ऐसा डैश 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 लाइन बनाना पड़ेगा। इसके अलावा ओ ए और ओ एफ भी डैश लाइन रहेंगे। इसको छोड़ के बाकी सारे लाइन हमारे डार्क बनेंगे। ये मैं आपको बना के बताता हूँ। तो ये देखिए, ऐसा ये तीन फिगर बनाकर भी कोई व्यक्ति चाहे तो ये आंसर बना सकता है। ये है कि थोड़ा सा नापने में आपको ध्यान देना पड़ेगा बराबर। पर आप देखें कि ये वाला फ्रंट टू टॉप व्यू आपको दिखा रहा हूँ, जो अभी हमने नया बनाया वो भी सेम दिखेगा। आपने जो पहले बनाया था चार फिगर वाला फ्रंट टू टॉप व्यू, दोनों बिल्कुल सेम टू सेम बनते हैं, सेम टू सेम दिखते हैं। तो ये अब आपके ऊपर है कि जो कोई व्यक्ति चाहे तो एक दो तीन चार, ये चार फिगर वाले बना सकता है, या कोई व्यक्ति थोड़ा दिमाग लगा सके तो ये एक्स वन वाई वन और ऑक्सिलरी प्लेन का यूज़ करके एक दो तीन से भी बना सकता है। तो ये अब आपके ऊपर है, आप जिसको भी चाहें बना सकते हैं। और ऐसे ही और भी क्वेश्चन बुक में से आपको करते जाने हैं। जैसा ये देखिए, एक ही तरह का इसी तरह का प्रश्न है, देख लीजिए, ये क्वेश्चन भी आपको करना है। और ये करके आप मुझे भेजिए, मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर भेजिए।